खुपसूरत पतनी-पतनी के हाथों में मोबाइल फॉन, मोबाइल में इंस्टाग्राम और फिर इंस्टाग्राम पर उसने रील बनाई कि ना एक नहीं खल ना एक हुमें उसके छे दिन बाद ऐसा क्या हुआ कि पती ने उसकी हत्या कर दी मामला मत्यप्रदेश के उज्जेन से जुड़ा है जहां पर उज्जेन में रचना को रील बनाने का सौफ था लेकन याई बात उसके पती को नागबार गोचर रही थी रचना का 13 साल का बेटा है जिसने बताया कि वो रील बनाने के चक्कर में उसको और उसके पता को दोनों को पीटती भी रहती थी बता दें कि सनीबार को उस बक्त हरकंप मच गया जब तरवियानी पुल के पास एक बोरे में एक महिला की लास मिली महिला के हाथ पेर और मोह बंदे हुए थे बोरे से दुरगंद आने लगी थी बोरे से दुरगंद आने लगी थी सूचना मिलने पर लोगों ने ततकाल पुलिस को सूचित किया जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुँच गई बोरे से महिला की लास मिली है महिला की पहचान उज्जेन के पबारा की रहने बाली रचना के तोर पर हुई है रचना सुकुर्वार को सुबह से ही लापता थी सनिगार की सुबह नील गंगा और नाना खेडा थाना पुलिस को सुचुना मिली की तरवैनी बुल के पास एक बोरा पड़ा है उससे दुरगंद आ रही है सूचना पर पुलिस मौगे पर पहुंची और जब बोरा खोल कर देखा तो उसमें महिला की लास निकली जिसकी सनाक्त रचना टिपानिया के तौर पर हुई है जो पवार की रहने बाली थी और सुकवार से वह लपता थी पुलिस ने महिला के इस स आपको बताने इतना ही नहीं एक तेरा साल का उसका बेटा भी है जिसने पुलिस को यह बताया है कि मार घर में सभी लोगों के साथ मार पीट करती थी और पिता को भी पीटती थी रचना की गुमसुच की दर्ज कराने के लिए पती सुकवार को पुलिस था ने पहुंचा थ फार्म ट्रेक लेकर आया है तेवहार धमा का अब ट्रेक्टर खरीदी पर पाए एक सुनस्चित उफार किसानों के लिए फार्म ट्रेक ट्रेक्टर बना अभी तक का नम्मर बन ट्रेक्टर तो देर किस बात की ट्रेक्टर खरीदने के लिए अभी संपर्क करें भूपिंद पड़रिया, 94-25, 99-99-20 हमारा पता है पड़रिया टेक्टर से सोरूम चांदपर रोड रहली सागर मर्ण